Waheguru Jesus Allah Ram. Shrines of India.
इस मंदिर की एक बड़ी विशेषता है, अय्यरम काल मंडपम। इस मंडप में एक हज़ार खंभे हैं। इस विशाल हॉल में चहलकदमी करना अलग तरीके का अनुभव देता है। इन खंभों को देखना आँखों के लिए आनंददायक होता है और दिल आध्यात्मिक अनुभूतियों से भर जाता है। इसकी दीवार पर बने चित्र हमें कई तरह के संदेश देते हैं, जिससे हिंदुत्व के बारे में विशेष ज्ञान हासिल होता है। इस विशाल हॉल में बने सुंदर चित्रांकन कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ देते हैं, जो हमारा ध्यान ईश्वर की ओर प्रेरित करता है। मंदिर में भीतर घुसते ही गलियारों का विहंगम दृश्य आश्चर्यचकित कर देता है। ये बात सिर्फ़ हम महसूस कर सकते हैं कि इस ढांचे के निर्माण में कितना समय लगा होगा, कितना पैसा खर्च किया गया होगा और कितने ही लोगों की मेहनत लगी होगी। जब हम एक ही शिलाखंड से निर्मित ये श्रृंखला देखते हैं तो इस गंभीर सवाल का जवाब कल्पना से परे होता है कि बनाने वालों की कल्पना शक्ति किस स्तर की थी। यहाँ बनाए गए शिल्प बेजोड़ हैं। इसकी छतों पर भी हम शिल्प कौशल को देख सकते हैं। छत पर बारह राशि चिन्ह गढ़े गए हैं। जब हम मंदिर परिसर में आते हैं तो कई देव प्रतिमाएँ दिखाई देती हैं। इनमें वल्लभ गणपति हैं और अनोखे नाम वाले भगवान श्री पल्लीगेश्वरार की भी प्रतिमा है। भगवान कार्तिक को सुब्रमण्य, मुरुगा समेत कई नामों से पुकारा जाता है। ये यहाँ भगवान थांडे युडापानी स्वामी के रूप में मौजूद हैं। माता पार्वती का एक नाम उमा है और थामिज में इस नाम को उमैया कहते हैं। माता पार्वती के नाम में उपसर्ग लगाकर उन्हें यहाँ Umaiya Parvati कहा गया है।
इस पवित्र जगह पर अपनी कृपा बरसाने वालों में देववादी मूलनाथार भी हैं। इस स्वयंभू शिवलिंग की पूजा पांडाचली मुनियार और व्याकरा पाथार ने की थी। इस मंदिर के मुख्य भगवान नटराज हैं। ये भगवान शिव का ही नर्तक रूप है। नर्तक रूपों में नटराज सबसे प्रमुख हैं। नट का मतलब होता है नाचना और राज का अर्थ हुआ राजा। इस प्रकार भगवान शिव नटराज रूप में सृष्टि के एकमात्र श्रेष्ठ नर्तक हैं। चित्त सभई और कनागा सभई एक जगह मिलते हैं। इन स्थलों का मिला-जुला रूप पोनामबलम कहलाता है। पोन का अर्थ है सोने का और अम्बलम मंदिर को कहते हैं। चित्त सबई वो स्थान है जहां नटराज नर्तन करते हैं। चित्त सभई के ऊपर नौ कलश बनाए गए हैं, जो नौ प्रकार की शक्तियों को प्रदर्शित करते हैं। पोनामबलम के ऊपर 21,600 टाइल्स लगाई गई हैं। ये एक दिन में आदमी द्वारा ली जाने वाली सांसों के बारे में बताती हैं। इस पर बहत्तर हजार कीले हैं। ये शरीर की बहत्तर हजार नाड़ियों को बताते हैं, जो सांस लेने में हमारी मदद करती हैं। जैसा कि हमें पता है, शरीर के बाएं हिस्से में हमारा दिल होता है। यहाँ भी गर्भगृह बीच में नहीं है। ये उतना ही बीच से हटकर है जितना शरीर में आदमी का हृदय होता है। इससे हम जान सकते हैं कि हमारे पूर्वजों ने सर्वशक्तिमान ईश्वर और इंसान के बीच के संबंधों पर किस तरह के गहन शोध किए। भारत ने दुनिया को कई क्षेत्रों में, इनमें खासकर अध्यात्म के क्षेत्र में ढेर सारे ज्ञान दिए। यही वजह है कि विदेशी हमारे मंदिरों की तरफ आकर्षित होते हैं। इनमें एक मंदिर ये भी है।
Shrines of India.